हेलो सो नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube channel pharmacy baba में एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। अगर आपको आपका नाक बह रहा है या फिर नाक बंद है, छींक आ रही है, खुजली हो रही है, सूजन आ रहा है या फिर आंखों से पानी आ रहा है और सांस लेने की समस्या आपको बनी हुई है या फिर सांस लेने में कोई परेशानी हो रही है, उसके इलाज में या फिर आपके श्वसन मार्ग में सूजन को कम करने में या फिर सांस लेने में राहत पहुंचाने में कौन सी टेबलेट का यूज किया जाता है दोस्तों, इसके बारे में मैं आज को बताने वाला हूं दोस्तों। इसके बारे में मैं आपको पूरी डिटेल से जानकारी देने वाला हूं दोस्तों। अगर आप चैनल पर नए हैं और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन ऑल पे जाके प्रेस कर देना दोस्तों। अगर मेरे द्वारा दी हुई जानकारी आपको अच्छी लगी है तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं दोस्तों, आगे से आगे शेयर करें। चलिए हम बात करने वाले हैं telekast-L tablet के बारे में। यह एक दवाओं का कॉम्बिनेशन होता है जिसका इस्तेमाल सबसे ज़्यादा एलर्जी के लक्षणों में जैसे नाक बहना, बंद नाक, छींक आना, खुजली होना, सूजन का आना, आंखों से पानी का आना, सांस लेने में परेशानी होना या तकलीफ होना आदि के इलाज में इस telekast-L tablet का उपयोग किया जाता है। इसके साथ साथ श्वसन मार्ग में सूजन को कम करने और सांस लेने में आसानी होती है दोस्तों, ठीक है। इसके साथ साथ मैं बताऊंगा इसकी कंपनी के बारे में, तो इसको लुपिन कंपनी इसको बनाती है दोस्तों, ठीक है। इसके अलावा हम बात करेंगे इसकी जो एमआरपी रेट होती है उसके बारे में, तो एमआरपी रेट के बारे में हम बात करें तो इसमें इसके एमआरपी रेट कुछ ज़्यादा कुछ नहीं है, लगभग आपको ये पंद्रह टेबलेट की एक स्ट्रिप आती है दोस्तों, ठीक है, जो आपको मेडिकल स्टोर पे आसानी से उपलब्ध भी हो जाती है दोस्तों, ठीक है। इसके साथ साथ हम बात करेंगे इसके और क्या-क्या नुकसान होते हैं और, और क्या-क्या इसके गलत इस्तेमाल करने से इसके नुकसान होते हैं और क्या इसके सही इस्तेमाल करने से इसके फ़ायदे होते हैं, इन सभी के बारे में मैं आपको पूरी डिटेल से जानकारी देने वाला हूं दोस्तों। चलिए हम बात करते हैं इसकी जो टेबलेट की एमआरपी के बारे में, तो इसकी लगभग एक सौ पाँच रुपये के लगभग इसकी आपको एमआरपी रेट मेडिकल स्टोर पे देखने को मिल जाती है। इसके साथ साथ हम बात करें इसको यूज कैसे करना है, यूज करने के तरीके के बारे में हम बात करें तो इसको आप कम से कम इसको एक बार ले दोस्तों। अगर आपको दिक्कत ज़्यादा हो रही है, सांस लेने में तकलीफ हो रही है या फिर आपको जो भी यानी कि प्रांगस रेटाइनिस में हो रही है, तो आप इस टैबलेट को ज़्यादातर आप एक ही टाइम इसको लें दोस्तों, ठीक है। और हम बात करें इसमें जो कंपोजिशन मिला होता है उसके बारे में, तो इसमें मुख्य तौर पे इसमें दो साल्ट मिले होते हैं। एक तो होता है लिवोसिट्रिजन जो कि पाँच एम जी में होता है और एक होता है मोंटेलोकास्ट जो कि दस एम जी में। ये दो साल्ट इसमें मुख्य तौर पे मिले होते हैं दोस्तों, ठीक है। इसके साथ साथ हम बात करें इसके जो साइड इफेक्ट होते हैं उसके बारे में, नुकसान मैंने बता दिया, इसका यूज मैंने बता दिया है, फायदे मैंने इसके बता दिए दोस्तों, ठीक है।
अब हम बात करेंगे इसके और कुछ नुकसान के बारे में। और जैसे हम बात करें इसके नुकसान, तो नुकसान इसके ज़्यादा कुछ नहीं है दोस्तों। एक आधे जैसे नॉर्मल सिर दर्द होना वगैरह, जो भी नॉर्मल साइड इफेक्ट आपको देखने को मिल सकते हैं, ज़्यादा इसके कोई भी साइड इफेक्ट आपको देखने को नहीं मिलते दोस्तों। धन्यवाद। मेरे द्वारा दी हुई जानकारी अगर आपको अच्छी लगी और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन ऑल पे जाके प्रेस कर देना दोस्तों। धन्यवाद। ऐसी हर रोज मैं आपके लिए रोचक वीडियो लेकर आता रहता हूँ।